हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों एक नए वीडियो और एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि उत्तराखंड स्टेट जुडिशरी से रिलेटेड है। जी हाँ साथियों, इसमें आज हम बात करेंगे मेंस आंसर राइटिंग के बारे में कि आप अपने मेन एग्जामिनेशन में किस प्रकार से आप आंसर राइटिंग कर सकते हैं, इसी के बारे में आज हम यहाँ पे डिटेल में बात करेंगे। साथियों ये जो मैं लेकर के आ रहा हूँ पार्ट ये आईपीसी का, ये आपके लिए पार्ट सिक्स है। पार्ट फाइव ऑलरेडी मैंने अपने इसी यूट्यूब चैनल पर डील कर रखा है। अगर आप नए हैं, अगर आपने उसको नहीं ऑब्जर्व किया है तो साथियों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप उस पांच पार्ट्स को भी क्या करेंगे, आप ऑब्जर्व करेंगे, आपको उसमें आपके रेलिवेंसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस देखने के लिए मिल जाएगा। सेकेंड इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको शेयर करना चाहता हूं दोस्तों वो ये है कि मैंने सीपीसी का भी आंसर राइटिंग कराया है और सीपीसी का अगर आप देखना चाहते हैं तो वो भी हमारे इसी यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहाँ से भी आप उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट एक और छोटा सा इन्फॉर्मेशन है कि साथियों इंडियन एविडेंस एक्ट का भी मैंने एक आंसर फ्रेम किया है, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो आप उसको भी देखिएगा। जितना हो सकता है मैं सारी चीज़ें आपको अपने इसी यूट्यूब चैनल पे कराऊंगा मेन एग्जामिनेशन से रिलेटेड। साथियों यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन के तौर पे आ रहा है, देखिए कह रहा है आपराधिक मानववध से आप क्या समझते हैं। जब ये क्वेश्चन आपके पास आ रहा है, अब ये मैं किस एग्जामिनेशन में कहूँ कि न पूछा गया है, ये जब जब मेन एग्जामिनेशन होता है, जब जब प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है, वहाँ पे इस क्वेश्चन को डेफिनेटली पूछना ही है। ये ऐसा टॉपिक होता है, ये चैप्टर नंबर 16 है आपके इंडियन पेनल कोड का, और यहाँ से बार बार क्वेश्चन को रेज किया जाता है। कह रहा है आपराधिक मानववध से क्या समझते हैं, यह हत्या की कोटि में कब आता है और कब हत्या की कोटि में नहीं आता है, और ये कहाँ हमसे पूछा जाता है साथियों, तो ये यूपीजे 2015 के एग्जामिनेशन में ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। और सिर्फ और सिर्फ यूपीजे में ही नहीं पूछा गया, इसको तमाम एग्जामिनेशन में पूछा गया है। जब आप 299 पढ़ते हैं तो 299 के अंतर्गत और 300 के अंतर्गत ये सारी बात आपको देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट इसी क्वेश्चन को और करके भी पूछ सकता है, क्या कह सकता है साथियों, कह रहा है कब सदोष मानववध हत्या नहीं होता है, उत्तर के समर्थन में उदाहरण दीजिए। और ये यूपीजे 2006 के एग्जामिनेशन में एज अ एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे रखा हूँ कि ये इस इस एग्जामिनेशन में एट द टाइम पूछा गया था। साथियों जब आपके पास इस तरह से क्वेश्चन आ जाता है तो क्वेश्चन को देख करके आपको दो मिनट सोचना चाहिए कि हाँ ये क्वेश्चन पूछा कहाँ से जा रहा है, इसका पूछने का रेंज कहाँ से है। तो रेंज आपको पहले रटा होना चाहिए, क्योंकि आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई किए हैं। मैं आपसे ये एक्सपेक्टेशन करता हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि ये सेक्शन किस चैप्टर से हमको उठाया जा रहा है, ये जो क्वेश्चन उठाया जा रहा है किस क्वेश्चन, किस सेक्शन से उठाया जा रहा है, तो ये बात आपको ऑलरेडी पता होगी। जब आप इसके आंसर फ्रेमिंग की बात करते हैं तो किस प्रकार से आप आंसर फ्रेमिंग करेंगे, देखिए लिख रहा है जनरली, यहाँ पे मैं आपको वैसे ही बता रहा हूँ, कर रहा है सामान्यतः मानववध शब्द संहिता में परिभाषित या स्पष्टीकरण नहीं है।
देखिए स्पष्टीकरण नहीं है। आप कहेंगे कि स्पष्टीकरण क्यों नहीं है, तो मैं कहूँगा कि चैप्टर नंबर जब आप टू को ऑब्जर्व करते होंगे इंडियन पेनल कोड को, तो वहाँ पे सेक्शन नंबर सिक्स से लेकर के सेक्शन नंबर फिफ्टी टू ए तक जो भी बातें डिफाइन किया गया है इसको क्या कहा जाएगा, ये उसके डेफिनेशन क्लॉजेस के अंतर्गत माने जाते हैं। इसको जनरल एक्सप्लेनेशन के नाम से हम लोग जानते हैं। जनरल एक्सप्लेनेशन में मानव वध को क्या किया गया है, कहीं पे भी कोडिफाइड नहीं किया गया है, इसीलिए यहाँ पे ये बात कर रहा है कि इसको क्या किया गया है, इसको एक्सप्लेन नहीं किया गया है। मैंने यहाँ पे प्रूफ भी दे दिया कि एक्सप्लेन नहीं किया गया है। कर रहा है सामान्यतः मानव वध से तात्पर्य मानव द्वारा मानव वध है, मानव के द्वारा एक मानव के द्वारा, जैसे मैं मानव हूँ आप मानव हैं, एक मानव के द्वारा दूसरे मानव का क्या कर देना, वध कर देना, उसको कटिंग इनटू पीसेस कर देना, उसको काट देना, मार डालना, इसी को क्या कहा जाता है, इसी को मानव वध विधि सम्मत या विधि विरुद्ध हो सकता है। अब यहाँ पे कह रहा है जो मानव वध होता है ये दो प्रकार के हो सकते हैं साथियों। कैसे दो प्रकार से हो सकते हैं, एक जस्टिफिएबल हो सकता है और एक क्या होता है, एक पनिशेबल होता है। जस्टिसिएबल की अगर हम बात करते हैं साथियों तो आपको जनरल एक्सेप्शन में भाग करके जाना होता है। जनरल एक्सेप्शन अब क्या होता है, ये किस चिड़िया का नाम है, तो साथियों जनरल एक्सेप्शन वो चिड़िया है जो आपको क्या करती है, आपको जनरल डिफेंसेस देती है, आपको बचाने का काम करती है। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि आपको क्या करना है, सामने वाले को मारना ही है, अगर सामने वाले को नहीं मारेंगे तो सामने वाले आपको क्या कर देगा, आपको मार देगा। तो यहाँ पे आपको क्या दिया जाएगा, यहाँ पे जनरल एक्सेप्शंस का आपको बचाव दिया जाएगा। यहीं पे साथ साथ आरपीडी का इस्तेमाल किया जाता है, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंसेस का इस्तेमाल किया जाता है। और आप क्या कर सकते हैं, राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस का इस्तेमाल करके आप किसी दूसरे व्यक्ति की हत्या भी कर सकते हैं, कट भी कर सकते हैं उनको पीसेस में, लेकिन फिर भी आपको क्या दिया जाएगा, वहाँ पे आपको बचाव दिया जाएगा। तो वही कह रहा है ये विधि सम्मत भी है और विधि विरुद्ध भी हो सकता है। क्या, जो मानव वध की हम बात करते हैं जो कि दो सौ निन्यानवे के अंतर्गत आपको दिया है, जो कि सेक्शन नंबर तीन सौ के अंतर्गत आपको दिया है। आगे देखिए कह रहा है ऐसे मानव वध जो विधि सम्मत नहीं है, विधि विरुद्ध मानव वध कहलाएंगे। जो विधि सम्मत नहीं है मीन्स कि जिसको लॉ जस्टिफाइड नहीं कहता है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको विधि विरुद्ध मानव वध कहेंगे। विधि विरुद्ध मानव वध सदोष मानव वध होगा, बशर्ते की धारा दो सौ निन्यानवे में प्रावधानित सदोष मानव वध की अपेक्षाओं की अपेक्षाओं को संतुष्टि करता हो। धारा दो सौ निन्यानवे सदोष मानव वध को परिभाषित करता है, जिसमें कहा जाता है culpable homicide not amounting to murder. ऐसे सदोष मानव वध जो हत्या धारा तीन सौ की परिधि में आते हैं, हत्या कहे जाते हैं। मान लीजिए कि देखिए जब कैसे आपराधिक मानव वध होता है, मीन्स कि कैसे सी एच में फॉल करता है, कल्पेबल होमिसाइड में कैसे फॉल करता है, और कल्पेबल होमिसाइड से कैसे कोई चीज़ मर्डर में फॉल कर जाती है। अगर हम बात करते हैं इस दोनों की, सी एच के बारे में culpable homicide not amounting to murder, जो कि ये दो सौ निन्यानवे से कैसे हम कहते हैं कि कोई भी व्यक्ति क्या किया है, आपराधिक मानव वध किया है, और कैसे कहा जाता है कि इस व्यक्ति के द्वारा मर्डर कर दिया गया, इन दोनों में अंतर होता है। साथियों सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले सी एच होता है। सी एच का मतलब होता है कल्पेबल होमिसाइड होता है। कल्पेबल होमिसाइड का मतलब कि एक मानव के द्वारा दूसरे मानव की हत्या होती है। अगर मान लीजिए कि उसमें डिग्री को देखा जाता है कि कितने डिग्री से इन्होंने मारा था, उसमें तमाम ऐसे क्राइटेरिया होते हैं जिसको ऑब्जर्व किया जाता है और उस क्राइटेरिया को ऑब्जर्व करके क्या किया जाता है, उसको मर्डर के अंतर्गत फॉल कराया जाता है। कभी भी आप वकील साहब को केस लड़ते हुए अपने पक्ष में देखेंगे, अगर आपने मर्डर किसी का कर दिया होगा तो वो सोचेंगे कि आपका जो मर्डर का मामला है वो कहाँ पे फॉल कर जाए, तो वो सी एच में फॉल कर जाए। सी एच का मतलब होता है कल्पेबल होमिसाइड। कल्पेबल होमिसाइड में फॉल कर जाएगा तो आपको यहाँ पे पनिशमेंट कब मिलेगा, कम मिलेगा। लेकिन वही जब आपका मामला अगर मर्डर के अंतर्गत फॉल करता है तो आपको यहाँ पे पनिशेबल क्या किया जाएगा, आपको ज़्यादा पनिशमेंट यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो इन दोनों चीज़ों को आपने क्या किया, यहाँ से अच्छे से बाइफर्केट करके देखा। अब साथियों यहाँ पे बात करते हैं धारा 299 के अनुसार। अब धारा 299 के अनुसार क्या बात कह रहा है, कैसी बात कह रहा है, कह रहा है जो कोई मृत्यु कारित करने के आशय से, किसके आशय से साथियों, तो मृत्यु कारित करने का, किसी का जान लेने के आशय से या ऐसे शारीरिक क्षति कारित करने के आशय से जिससे मृत्यु कारित हो जाना संभाव्य है, ये मान लिया जाता है कि अब उस व्यक्ति का क्या हो जाएगा, उस व्यक्ति का डेथ यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा, या यह ज्ञान रखते हुए कि यह संभाव्य है कि वह उस कार्य से मृत्यु कारित कर दे, कोई कार्य करके मृत्यु कारित कर देता है, वह आपराधिक मानववध का अपराध करता है। अगर इस प्रकार से किसी व्यक्ति को लग रहा है कि मैंने उसको इस प्रकार से माना है कि उसकी मृत्यु क्या हो जाएगी, हो जाएगी, या किसी ऐसे प्रकार से मैं मार रहा हूं कि वो डेफिनेटली मर ही जाएगा, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग आपराधिक मानववध कहते हैं। उसी को हम लोग culpable homicide not amounting to murder के अंतर्गत रखते हैं। आगे यहाँ पे साथियों कह रहा है कि आपराधिक मानववध के आवश्यक तत्व क्या-क्या हो सकते हैं। अब इसके इसेंशियल इंग्रेडिएंट्स को हम देखेंगे और ये लिखना आपके लिए ज़रूरी होगा। जब आप मेन एग्जामिनेशन में आंसर की राइटिंग करेंगे और यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है तो इसके जो बेयर एक्ट का लैंग्वेज होता है, जो बेयर प्रोविजंस होता है साथियों, वो बेयर प्रोविजंस आपको लिखना अनिवार्य होता है। कह रहा है भारतीय दंड संहिता की धारा 299 में परिभाषित आपराधिक मानववध के निम्नलिखित आवश्यक तत्व हैं। अब कौन-कौन से तत्व हैं, इसी तत्वों को लिखेंगे और इसी तत्वों पे आपको क्या दिया जाएगा, आपको यहाँ पे नंबर दिया जाएगा। कह रहा है किसी व्यक्ति के द्वारा कोई कार्य कृत्य किया गया हो, सबसे तो पहले कोई व्यक्ति होना चाहिए, कोई ह्यूमन बीइंग होना चाहिए और उसी ह्यूमन बीइंग के द्वारा क्या किया जाएगा, किसी भी प्रकार का ऑफेंस किया जाएगा। आप मनुष्य के अलावा जानवर नहीं लिखेंगे कि किसी के जानवर के द्वारा किसी का कल्पेबल होमिसाइड कर दिया गया, नहीं, यहाँ पे क्या लिखा गया है, कोई मनुष्य ही होना चाहिए, कोई व्यक्ति ही होना चाहिए। सेकंड वाले में कह रहा है उस कार्य से किसी मानव की मृत्यु हुई हो तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको मानव वध माना जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है वह कार्य निम्न प्रकार से किया गया। अब देखिए कौन कौन से प्रकार से अगर किसी कार्य को आप करते हैं तो उसको मानव वध के अंतर्गत शामिल किया जाता है। पहला कह रहा है मृत्यु कारित करने के आशय से।
सबसे तो पहले यहाँ पे बताया जा रहा है कि किसी कार्य को आप कैसे कर रहे हैं, मृत्यु कारित करने के आशय से। सेकंड वाला में कह रहा है ऐसे शारीरिक क्षति कारित करने के आशय से जिससे मृत्यु हो जाने की संभावना है। मीन्स कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन अस्सी पचासी नब्बे परसेंट की संभावना है कि मैंने मारा है, मैंने उसको चोट दिया है, मर तो जाएगा ही, अस्सी पचासी परसेंट यहाँ पे संभावना है। नेक्स्ट कह रहा है यह ज्ञात रखते हुए, यह ज्ञात रखते हुए कि पूरी संभावना है कि ऐसे कृत्य से किसी भी, किसी की मृत्यु क्या हो जाएगी, यहाँ पे डेफिनेटली हो ही जाएगी, तो इसको क्या माना जाएगा, इसको मानव वध के अंतर्गत माना जाएगा। यदि उपरोक्त आवश्यक तत्वों की उपेक्षा पूर्ण हो जाए तब ऐसे कार्य को करने वाला व्यक्ति आपराधिक मानव वध के लिए दायी लाइबल होगा। तब उसको क्या माना जाएगा, तब उस भाई साहब को माना जाएगा कि उन्होंने मानव वध कंप्लीट कर ही दिया है। ये पूरा 20 नंबर का आपके एग्जामिनेशन में अगर क्वेश्चन यहाँ से बनेगा तो पूरे 20 नंबर का क्वेश्चन बनेगा और ये मैं पूरा फुल लेंथ आंसर आपके लिए लिख करके लाया हूँ। कह रहा है धारा 299 के साथ जुड़े तीन स्पष्टीकरण के अंतर्गत कार्य करने वाले के बारे में विधि यह उपधारणा करती है कि उस व्यक्ति ने क्या किया है, आपराधिक मानव वध किया है। अब किस व्यक्ति ने किस प्रकार से आपराधिक मानव वध किया है उसकी कोटि को हम यहाँ पे एक एक करके एनालिसिस करते हुए चलेंगे। साथियों आपको क्या करना होगा, आपको लगातार इस सेशन को अटेंड करते रहना है। आप बार-बार इस सेशन को देखेंगे, बार-बार वीडियो को ऑब्जर्व करेंगे। जो आंसर में मैंने लिखा है वो तो लिखा ही है, जो आपको नहीं लिखा है, जो मैं एक्स्ट्रा बातें बता रहा हूँ वो बात भी आप सुने रहेंगे तो एट द टाइम आपके एग्जामिनेशन में लर्न रहेगा और लर्न और सुनी हुई बातें काफ़ी दिनों तक याद रहती है और आप उससे क्या कर सकते हैं, आप अपने मेन्स आंसर को अच्छे से कर सकते हैं। पहले की बात कर रहे हैं, कह रहा है अपवादित दशाओं को छोड़ करके आपराधिक मानववध हत्या है। मीन्स कि जो एक्सेप्शंस होते हैं जिसमें हमारा जनरल एक्सेप्शंस फॉल करता है, उस एक्सेप्शंस को छोड़ करके बाकी चीज़ें क्या होती हैं, हत्या होती हैं। यदि वह कार्य जिसके द्वारा मृत्यु कारित की गई हो, प्रथम मृत्यु कारित करने के आशय से किया गया हो, अथवा, अथवा यहाँ पे लगा है और में क्या कर रहा है, दूसरा कर रहा है, यदि वह ऐसे शारीरिक क्षति कारित करने के आशय से किया गया हो जिसे आपराधिक जानता हो कि उसके व्यक्ति की मृत्यु कारित करना संभाव्य है जिसको वह अपहानि कारित की गई है, अथवा, अथवा करके फिर यहाँ पर दे रहा है, तीसरे वाले में कह रहा है कि यदि वह किसी व्यक्ति का शारीरिक क्षति कारित करने के आशय से किया गया हो और वह शारीरिक क्षति जिसके कारित करने के आशय से, आशय हो प्रकृति के मामूली अनुक्रम में मृत्यु कारित कर देगा तो ऐसे शारीरिक क्षति कर देगा जिससे मृत्यु कारित होना संभाव्य है और वह मृत्यु कारित करने या पूर्वोक्त रूप से क्षति कारित करने के जोखिम उठाने के लिए किसी प्रतिहेतु के बिना ऐसा कार्य करे तो उसको क्या माना जाएगा, उसको मानव वध के अंतर्गत ही शामिल किया जाएगा। और अब इससे रिलेटेड जो भी केस लॉ बनते हैं उन केस लॉ को भी आप क्या करेंगे, यहाँ पे ऑब्जर्व करते हुए चलेंगे। देखिए यहाँ पे केस लॉ बन रहा है, आर वर्सेस गोविंदा का केस लॉ है जो कि 1876 में ही ये मामला आया था।
और कह रहा है बम्बई के मामले में पति ने अपनी पत्नी को लात घूसे से मारा तथा जब वह गिर गए तब उसके सीने पर बैठकर दो तीन घूसा मारा। पत्नी के पत्नी के मस्तिष्क में अत्यधिक रक्तस्राव होने के कारण वह मर गए। न्यायाधीश मेलविन, ये आप जब प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन देते होंगे तो वहाँ पे जब ये पूछता होगा आर वर्सेस गोविंदा का जजमेंट किसने दिया है, तो जस्टिस मेलविन साहब के द्वारा दिया गया था। तो कह रहा है न्यायाधीश मेलविन ने यह निर्धारित किया कि चूंकि अभियुक्त का आशय मृत्यु कारित करना नहीं था। भाई अगर किसी को हम दो चार झापड़ मार दें, अगर उसके सीने पर बैठकर भी दो चार झापड़ मार दें तो इससे क्या होगा? जनरल सेंस में अगर देखा जाए तो किसी की मृत्यु तो होती नहीं है। भाई ये इतना गंभीर तो चोट होता नहीं है कि हमने इसको क्या मान लिया, हमने इसको मृत्यु मान लिया। आगे कर रहा है और न ही उसके द्वारा पहुंचाई गई क्षति प्रकृति के सामान्य अनुक्रम में मृत्यु कारित करने के पर्याप्त ही थी। यहाँ पे जस्टिस मेलविन साहब के द्वारा भी कहा जा रहा है कि इस प्रकार से उसने नहीं मारा था, जिससे कि क्या करना चाहता था, वो मृत्यु उसकी करना चाहता था। इसलिए अभियुक्त आपराधिक मानववध के लिए दोषी दोषी था, न कि हत्या के लिए। यहाँ पे वो सी एच में फॉल कर गया, सी एच में फॉल करेगा मीन्स कि culpable homicide not amounting to murder में फॉल करेगा तो सेक्शन नंबर 299 में ही फॉल करेगा। लेकिन जहाँ पे ही अगर वो मर्डर में फॉल कर जाता तो उसके ऊपर 300 का मुकदमा चलता और 300 के अंतर्गत वो क्या होता है, वो लंबा चौड़ा बुक किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं, नेक्स्ट केस लॉ की हम बात करते हैं दोस्तों। कह रहा है सबरजीत सिंह बनाम समरजीत सिंह तथा अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य के मामले में क्या दे रहा है। कह रहा है इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने आपराधिक मानववध तथा हत्या में अंतर को क्या किया, स्थापित किया है। किसके मामले में, तो जो सबरजीत सिंह का मामला है, इस सबरजीत सिंह के मामले में। अब देखिए सामान्य अंतर को देखिए कि सामान्य अंतर क्या होता है, किस तरह से होता है। तो साथियों सामान्य अंतर को देखते हैं। कर रहा है आपराधिक मानववध धारा 299 में परिभाषित किया गया। सबसे तो पहले आपको बताना है कि ये परिभाषित कहाँ किया गया है एवं धारा 304 में दंडनीय है और इसका पनिशमेंट धारा 304 के अंतर्गत दिया गया, जबकि हत्या 300 में परिभाषित किया गया और इसका दंड कहाँ पर 302 में दंडनीय है। सदोष मानववध एक वंश है तथा हत्या उसकी एक प्रजाति है। यहाँ पे जीनस और स्पीसीज की बात की जा रही है और वही जीनस और स्पीसीज यहाँ पे आपको शो कर दिया गया। तो साथियों आप देखेंगे कि कितना बड़ा क्वेश्चन था, उस कितने बड़े क्वेश्चंस का आपने किस प्रकार से अच्छे से एक रचनात्मक आंसर लिखा है। जब इस प्रकार का आंसर आपके एग्जामिनर के पास जाता है तो एग्जामिनर भी देख करके खुश हो जाता है कि नहीं, बच्चे के द्वारा सही से ऑब्जर्व किया गया है चीज़ों को और सही से हमारे सामने क्या किया गया है, हमारे सामने सही से परोसा जा रहा है, सही से हमारे सामने दिया जा रहा है। जितने अच्छा से आप ड्राफ्ट कर सकते हैं अपने आंसर को, उतना ही अच्छा आपको यहाँ पे नंबर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अपवादों का वर्णन कीजिए जिनमें आपराधिक मानववध हत्या नहीं है। अब कौन-कौन से अपवाद हैं जिसके अंतर्गत आपराधिक मानववध हत्या नहीं है? और आप ये देखिए, यहाँ से अगर क्वेश्चन पूछ रहा है तो ये यूपी एपीओ 2015 के एग्जामिनेशन में ऑलरेडी पूछा है। और करके इसी क्वेश्चन को आगे देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, कह रहा है आपराधिक मानववध हत्या नहीं है। आपराधिक मानववध जो होता है वो हत्या नहीं होता है, लेकिन मानववध आवेश की तीव्रता में हुई अचानक लड़ाई में पूर्व चिंतन किए बिना, ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशंस की बात की जा रही है। कह रहा है पूर्व चिंतन किए बिना किया गया इस कथन का अग्र निर्णय विधि के साथ समालोचन परीक्षण कीजिए, अपवाद चार। और ये यूपी एच एस 2018 के एग्जामिनेशन में पूछा जाने वाला क्वेश्चन था। अब देखिए साथियों, यहाँ पे ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशंस की बात की जाती है। जब हम ग्रेव एंड सडन प्रोवोकेशंस की बात करते हैं तो साथियों हम कैसे के एम नानावती के केस को भूल सकते हैं, उन्हीं के केस लॉ को भी पढ़ेंगे और ऑब्जर्व करते हुए एक एक चीज़ों को हम यहाँ पे चलेंगे। अब देखिए, जब आपके पास क्वेश्चन आया, आपने क्वेश्चन को पढ़ा, क्वेश्चन को ऑब्जर्व किया, अब उसके आंसर राइटिंग को भी आपको क्या करना होगा, ऑब्जर्व करना होगा। कह रहा है धारा 300 के अपवाद, धारा 300 का अपवाद, हत्या के अपवाद। कह रहा है आपराधिक मानववध कब हत्या नहीं होता है, कब किसी भी प्रकार से हम मानववध करते हैं और वो हत्या की कोटि में नहीं आता है। कह रहा है कि भारतीय दंड संहिता की धारा 300 में अपराध के 5 अपवादों को मान्यता देती है। आप जब भी 300 खोलते होंगे, अगर आपके पास अभी भी बेयर एक्ट हो तो खोलिए, वहाँ पे 5 प्रकार के क्या दिए गए हैं, अपवाद दिए गए, एक्सेप्शंस दिए गए हैं। इन्हीं आपराधिक दायित्व को न्यायानुकरण की शर्त, शर्तें भी कहते हैं, जिन्हें अभियुक्त का, जहां अभियुक्त का कार्य धारा 300 के किसी भी अपवाद में के परिधि में हो तो वह आपराधिक दायित्व हत्या से न्यूनकरण होकर केवल सदोष मानववध कर जाता है। अगर मान लीजिए इन पांचों के आप एक्सेप्शन में अगर फॉल कर जाता है तो व्यक्ति कहाँ पे पहुंच जाता है, वह व्यक्ति 300 में नहीं बल्कि 299 में पहुंच जाता है। और जैसे ही कोई भी व्यक्ति 300 से होकर के 299 में फॉल कर जाता है, उसकी सज़ा क्या होती है, एट द टाइम उसकी सज़ा कम हो जाती है। कौन चाहता है कि मैंने मर्डर भी किया और मैं जो सज़ा ज़्यादा मिले? सबको यही चाहता है कि अब मैंने मर्डर, अगर लग रहा है कि मर्डर है तो उसको क्या किया जाता है, उसको कोशिश किया जाता है कि सी एच में फॉल कराया जाए, मीन्स कि 299 में फॉल कराया जाए। जैसे ही 299 में फॉल होगा तो वहाँ पे मर्डर की सज़ा आपको नहीं प्रोवाइड की जाएगी। कह रहा है धारा 300 का अपवाद। अब धारा 300 का अपवाद क्या कह रहा है, कह रहा है आपराधिक मानववध हत्या है। जाहिर सी बात है आपराधिक मानववध जो होता है हत्या होता है। यदि वह धारा 300 के चारों खंड के अंतर्गत आता हो, लेकिन निम्नलिखित मामलों के आपराधिक उपबंध हत्या नहीं होगा। पहला कह रहा है वह धारा 300 के चारों खंड के अंतर्गत न आता हो, या कह रहा है। सेकंड कह रहा है धारा 300 के चारों खंड के अंतर्गत आने पर भी इसके साथ वर्णित पांचों अपवाद के अंतर्गत न आता हो। अगर धारा 300 के अंतर्गत भी आ रहा है और वहाँ पे जो मैंने पांच एक्सेप्शंस बताए हैं उस पांचों एक्सेप्शंस के अंतर्गत भी न आता हो। नेक्स्ट कर रहा है यदि इन पांचों परिस्थितियों में आपराधिक मानववध किया जाता है, अगर पांच कंडीशंस दिया गया, अगर उन पांचों कंडीशंस को आप ऑब्जर्व करेंगे और उसमें किसी भी प्रकार से मानववध किया जा रहा है, मीन्स की कल्पेबिलिटी किया जा रहा है, तब हत्या ना होकर आपराधिक मानववध होगा। और ये अपवाद निम्नलिखित हैं। कौन कौन से अपवाद हैं, उन सभी अपवाद को हम यहाँ पे ऑब्जर्व करते हुए चलेंगे। कह रहा है साथियों आपराधिक मानववध हत्या नहीं है जब वह गंभीर एवं अचानक प्रकोपन के दौरान किया जाता है तो ये मानववध होगा, ये हत्या नहीं होगा। प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार में अतिक्रमण करके किया गया होगा, अगर आप अपने राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंसेस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो वो मानववध होगा, हत्या नहीं होगा। लोक सेवक द्वारा प्रदीप कृत्यों के दौरान सद्भावना पूर्वक किया गया होगा, हत्या की कोटि में नहीं आएगा, मानववध होगा। अचानक लड़ाई एवं झगड़ा के बिना पहले से सोचे समझे किया गया होगा, ये क्या होगा, ये हत्या के अंतर्गत नहीं आएगा। 18 वर्ष के ऊपर के व्यक्ति की उसकी सम्मति से किया गया हो तो वो क्या माना जाएगा, वो हत्या के अंतर्गत नहीं माना जाएगा, वो सीएच के अंतर्गत ही फॉल करेगा। अब इससे रिलेटेड केस को देख लीजिए। वाद में कह रहा है के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य के मामले में गंभीर एवं अचानक प्रकोपन से संबंधित निम्नलिखित सिद्धांत न्यायाधीश सुब्बा राव के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। इसके जजमेंट को किसके द्वारा दिया गया था साथियों, तो जस्टिस सुब्बा राव साहब के द्वारा ये जजमेंट पारित किया गया था। क्या कह रहा है कि क्या कोई युक्ति युक्ति कोई युक्ति युक्ति व्यक्ति जो उस समाज से जो उस समाज का है जिसमें अभियुक्त रहता है और जिसे प्रकोपित होकर अपनी इस प्रकार आत्मा संयम खो जा खो सकता है जैसे कि अभियुक्त खो बैठा था। के एम नानावती का मामला बहुत ही रेलिवेंट मामला है साथियों। इसी मामले के अंतर्गत जूरी ट्रायल को किया गया था लास्ट बार, और इसी मामले के बाद जूरी ट्रायल को क्या कर दिया गया था, देश से समाप्त कर दिया गया था। और इस मामले के बारे में आप पढ़िएगा, आपको डेफिनेटली मजा आएगा पढ़ करके। कुछ दशाओं में शब्दों और संकेतों द्वारा गंभीर और अचानक प्रकोपन कारित किया जा सकता है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, गंभीर एवं अचानक प्रकोपन के लिए, गंभीर एवं अचानक प्रकोपन के लिए कोई विधि मान, मानदंड नहीं है जो स्पष्ट रूप से निर्धारित कर सके। कह रहा है कि अभियुक्त का कृत्य हत्या नहीं है, यह तथ्य का प्रश्न है और उस तथ्य उस तथ्य एवं परिस्थिति के आधार पर ही न्यायालय द्वारा निर्धारित किया जाएगा कि प्रकोपन गंभीर था या नहीं। सबसे तो पहले हमको देखना पड़ेगा कि किसी भी प्रकार का कोई भी प्रकोपन दे रहा है, कोई उसको हर्ट कर रहा है, तो वो हर्ट किस प्रकार का था। हम हर्ट के डिग्रीज को क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। IPC के जब आप गहराई में पढ़ेंगे तो वहाँ पे डिग्रीज भी आपको पढ़ने के लिए मिलेगा, डिग्रीज भी आपको देखने के लिए मिलेगा कि किस डिग्री से ही इन्होंने वार किया था, क्या वार करते समय इन्होंने किस प्रकार का ऑफेंस कमिट किया था जिससे किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ों आपको देखने के लिए मिलेगा जब आप स्टैंडर्ड लेवल पे आप पढ़ेंगे। तो।
प्रकोपन का कारित किया जाना। अब किस प्रकार से किसी भी का प्रकोपन किया जा सकता है, तो धारा 300 के प्रथम अपवाद का लाभ केवल तभी मिल सकता है जब यदि साबित कर दिया जाए कि प्रकोपन हुआ था। यहाँ पे मान लिया जाएगा कि प्रकोपन हुआ था। प्रकोपन का तात्पर्य उत्तेजित क्रोध या आवेश से है, मीन्स कि आपको देख करके एकदम गुस्सा आ गया, इसी को क्या कहा जाता है, इसी को कहा जाता है आदमी प्रकोपित हो गया था। और इससे रिलेटेड मामला एक और सामने आ रहा है, आर बनाम हेवार्ड। इस मामले में यह अभिनिर्धारित किया गया कि प्रकोपन तथा वध किए जाने के बीच पर्याप्त अंतर होना चाहिए। यहाँ पे क्या होना चाहिए, एक पर्याप्त अंतर होना चाहिए। कह रहा है आत्म प्रतिरक्षा के अधिकार का अतिक्रमण। किसके बारे में कह रहा है साथियों, तो आत्म प्रतिरक्षा के अधिकार का अतिक्रमण। कह रहा है आपराधिक मानववध हत्या नहीं है। जब आपराधिक मानववध शरीर एवं संपत्ति की प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का सद्भावनापूर्वक प्रयोग कर रहा हो और इस प्रकार उक्त अधिकार का अतिक्रमण कर देता है, साथ ही यह भी आवश्यक है कि ओ, ओ पॉइंट में क्या कर रहा है, कर रहा है अभियुक्त द्वारा कथित मानववध बिना पहले से सोचे समझे किया गया होगा। जाहिर सी बात है कि बिना सोचे समझे ही किया जाएगा। ब वाले में कह रहा है कि प्राइवेट प्रतिरक्षा के प्रयोग के लिए जितनी अपहानि की आवश्यकता हो उससे अधिक अपहानि कारित करके आशय न हो। आगे कह रहा है लोक सेवक द्वारा अपने कर्तव्य के निर्वहन में किया गया कार्य, अगर कोई भी पब्लिक सर्वेंट है और उस पब्लिक सर्वेंट के, के कार्य में अगर किसी प्रकार का किया जाता है तब धारा 300 के तृतीय अपवाद के लागू होने के लिए निम्नलिखित शर्तों की पूर्ति आवश्यक है। अब कौन-कौन सी शर्तें हैं, पहला शर्त देखिए, लोक सेवक या ऐसे अन्य व्यक्ति ने विधि द्वारा प्रदत्त अपनी शक्ति का अतिक्रमण किया हो, पहली बात कर रहा है। सेकंड कर रहा है आपराधिक कार्य, अपराध कार्य किसी लोक सेवक द्वारा या लोक न्याय के अग्रसण प्रवर्धन में लोक सेवक की सहायता कर रहे हैं किसी व्यक्ति द्वारा कारित किया गया हो, तो ये भी यहाँ पे भी माना जाएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कर रहा है 18 वर्ष से ऊपर के व्यक्ति की सहमति से उसका मानववध। किसके ऊपर, तो साथियों 18 वर्ष से ऊपर के व्यक्ति की सहमति से उसका, उसका मानववध। कह रहा है इस अपवाद के अनुसार आपराधिक मानववध हत्या नहीं है। इस अपवाद, ये एक एक्सेप्शन है और इस एक्सेप्शन के अकॉर्डिंग जो हत्या होता है मानववध नहीं होता है। जहां ऐसे व्यक्ति जिसकी मृत्यु कारित की जाए 18 वर्ष से अधिक आयु का हो तथा अपनी मृत्यु कारित करने के लिए सम्मति दिया हो या मृत्यु का खतरा उठाने के लिए सम्मति दिया हो, तो ये भी इसके अंतर्गत फॉल नहीं करेगा। नेक्स्ट कर रहा है दशरथ पासवान बनाम बिहार राज्य। इस वाद में यह अभी निर्धारित किया गया कि मृतक 18 वर्ष से अधिक आयु की थी और उसकी सम्मति से उसकी मृत्यु कारित की गई थी। उसने अपनी सम्मति किसी अपहानि के भय या तथ्य के भ्रम के अधीन नहीं दी थी। तो ये सारी बातों को आप लोगों ने यहाँ पे ऑब्जर्व किया। ये था साथियों आपका सेशन। इसमें मैंने जो भी सी एच से रिलेटेड मामले थे उन सभी मामले को मैंने यहाँ पे रखने का भरपूर प्रयास किया। अगर ये साथियों अगर आप इस सेशन को प्यार देते हैं तो इस सेशन से रिलेटेड और भी क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा जो कि आपके मेन एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट होगा।
अभी तक तो साथियों मैं आपको पाँच फाइव तक करा चुका हूँ, पार्ट फाइव तक, ये पार्ट सिक्स है। अगर आप लोगों का प्यार आता है, अगर आप लोगों का पॉजिटिवली हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट आता है तो पार्ट सेवन भी मैं लेकर के आऊँगा। और जो भी पॉसिबल क्वेश्चन हो सकते हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट होंगे, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, उन सभी को मैं आपके सामने कराने का भरपूर प्रयास करूँगा। कहीं से भी लाम लपेट नहीं करूँगा, जो भी चीज़ मैं बताऊँगा अच्छे से बताऊँगा। और साथ ही साथ ये भी कर रहा हूँ कि मैं उसके साथ में आंसर तो लिख करके लाया ही लाया हूँ, साथ में और भी जो अन्य बातें हैं वो अन्य बात को भी मैं बता रहा हूँ। तो साथियों इस वीडियो में बस इतना ही है। मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलिए, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ रहा हूँ वो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके एज यूजुअल पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। Thank you.